नमस्कार मित्रों, पौष शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि कब है, किस नाम से इसे जाना जाता है, इसके करने से क्या फल मिलता है, व्रत किस प्रकार करें, व्रत का पारण किस दिन किया जाएगा, संपूर्ण जानकारी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। एकादशी व्रत बहुत ही महत्व रखता है मित्रों। साल में 24 एकादशी आती हैं और पौष मास की एकादशी को पुत्रदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, पौष माह की पुत्रदा एकादशी व्रत संतान के सुख, शांति, समृद्धि, उसे संकटों से बचाने के लिए किया जाता है। जो व्यक्ति इस व्रत को रखते हैं, इस व्रत के प्रताप से संतान पाने की मनोकामना भी पूर्ण हो जाती है। कैरियर में बच्चों को लाभ मिलता है। जो पुत्रदा एकादशी का व्रत करते हैं, वे इस लोक में पुत्र पाकर मृत्यु के बाद स्वर्ग को प्राप्त करते हैं। इस व्रत को करने से जिस फल की प्राप्ति होती है, वह हजारों साल तक तपस्या करने से भी नहीं मिल सकता। पौष माह की पुत्रदा एकादशी मित्रों 20 जनवरी 2024 को सुबह सात बजकर छब्बीस मिनट पर शुरू हो जाएगी और अगले दिन 21 जनवरी 2024 की रात को सात बजकर छब्बीस मिनट पर ख़त्म होगी। उदय तिथि के हिसाब से पौष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी जो रखी जाएगी वो 21 जनवरी 2024 को रखी जाएगी रविवार के दिन, और व्रत का पारण अगले दिन किया जाएगा 22 जनवरी को। व्रत का पारण भी सही समय पर ही करना चाहिए, तभी हमें व्रत करने का फल मिलता है। व्रत का पारण 22 जनवरी को सुबह सात बजकर चौदह मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट तक किया जाएगा। व्रत करने वाले व्यक्ति को 21 जनवरी को सुबह सूर्य उदय होने से पहले ही उठ जाना है और उसके बाद नहाने के जल में थोड़ा सा गंगा जल और तिल डालकर नहा लीजिए। हर हर गंगे जय माँ गंगे नाम का जाप करते हुए आप स्नान कर लीजिए। उसके बाद सूर्य भगवान को अर्घ दें। उसके बाद अपने घर के मंदिर में आकर दीपक जलाएं। आपके पास भगवान जी के जो भी स्वरूप हैं उन्हें बढ़िया सुंदर श्रृंगार कराएं, चंदन का तिलक लगाएं, भगवान को पीले फूल अर्पित करें, भगवान को तुलसी दल अवश्य ही अर्पित करें। तुलसी दल एकादशी के दिन नहीं तोड़ा जाता तो आप व्रत से एक दिन पहले यानी शनिवार के दिन ही तुलसी तोड़ लीजिए। रविवार होने की वजह से ना तो और एकादशी भी है, दोनों तिथियां इकट्ठी होने की वजह से रविवार को आपको तुलसी जी में ना तो जल देना है ना ही स्पर्श करना है। तुलसी जी के नीचे आप दीपदान कर सकते हैं और हाथ जोड़ लीजिए और तुलसी माता को किसी भी सात्विक चीज़ का आप भोग लगा सकते हैं, जैसे मखानों की खीर का भोग भगवान को अर्पित करें। इस दिन मखानों की खीर का भोग भगवान को लगाना अत्यंत शुभ रहता है।
इस तरह से मित्रों आप सुबह और शाम भगवान विष्णु जी के स्वरूप, लड्डू गोपाल जी की, भगवान श्री रामचंद्र जी की, जो भी स्वरूप आपके पास है उनकी पूजा करें। पौष मास की पुत्रदा एकादशी की व्रत कथा भी आप अवश्य ही सुनें। व्रत कथा भी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप वहां पर जाकर पौष मास के पुत्रदा एकादशी की व्रत कथा को आप अवश्य ही सुनें। तो मित्रों, इस बार पौष मास की पुत्रदा एकादशी इक्कीस इक्कीस जनवरी दिन रविवार को है और व्रत का पारण 22 जनवरी को सुबह सात बजकर चौदह मिनट से लेकर नौ बजकर इक्कीस मिनट तक किया जाएगा। आपको यह छोटी सी जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को इसी तरह की और जानकारी के लिए ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें।